कहानी यातायात की। शोभित पहली बार अपने पैतृक गाँव जा रहा था। वो मुंबई में रहता था। उसके पिता पिछले दस सालों से वहीं एक बड़ी कंपनी में कार्यरत थे। उसका गाँव दिल्ली से लगभग 50 से 60 किलोमीटर की दूरी पर स्थित था। मुंबई से दिल्ली तक का लंबा सफ़र हवाई मार्ग द्वारा केवल दो घंटे में ही तय हो गया और फिर दिल्ली से रामपुर बस के द्वारा पहुँचने में दो घंटे लग गए। जहाँ तक राष्ट्रीय राजमार्ग था, बस तेज रफ्तार से चली, किंतु गाँव मुख्य मार्ग से दूर था। टूटी फूटी सड़क, हिचकोले खाती बस जैसे तैसे गाँव पहुँचे। बस से नीचे उतरे तो देखा कि वहाँ दो तीन टांगे खड़े थे। शोभित पहली बार टांगा देख रहा था। उसने विस्मय भरी आँखों से इस बार पिता को देखा। गाँव के कच्चे उबड़ खाबड़ रास्ते पर घोड़ा टिक टिक करके दौड़ रहा था। रास्ते में उसने बैलगाड़ी और ऊँट गाड़ी को देखा तो उसकी उत्सुकता और बढ़ गई। उसने एक साथ कई प्रश्न माँ से पूछ डाले। माँ ने उसकी जिज्ञासा को शांत करने के लिए बताना आरंभ किया। पहले यातायात के लिए विभिन्न जानवरों जैसे कि ऊँट, घोड़ा, हाथी या फिर मनुष्य द्वारा बनाई गई हाथ गाड़ी का इस्तेमाल किया जाता था। इनसे लंबी दूरी तय करने में महीनों लग जाते थे। जैसे जैसे मानव ने विकास किया और विज्ञान के सहारे हमारी ज़िंदगी को इतना सरल बना दिया कि यातायात के तीव्रगामी साधनों के द्वारा आज हम लंबी दूरी भी आसानी से कम समय में तय कर लेते हैं। यातायात के इन साधनों के बिना अब हम अपनी ज़िंदगी की कल्पना भी नहीं कर सकते, क्योंकि हम इनके आदी हो चुके हैं। अब पिता ने विस्तार से बताते हुए कहा, शोभित बेटा, तुम्हें नहीं पता कि हाथी, घोड़े, ऊँट आदि पर यात्रा करने से पहले मनुष्य पैदल ही आता जाता था। फिर उसने जानवरों को अपने वश में किया और उन पर सवार होकर एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने लगा। पहिए के आविष्कार से दुनिया के विकास में गति आई है। जानवरों को गाड़ी में जोता गया और इसके तांगे प्रयोग में लाए जाने लगे। फिर साइकिल, स्कूटर, मोटर, बस, रेलगाड़ी आदि का निर्माण करके मनुष्य तीव्रता से आवागमन करने लगा। फिर जब मनुष्य ने आकाश में उड़ते हुए पंछियों को देखा तो उसकी कल्पना भी उड़ान भरने लगी और वह आकाश में विचरण करने के सपने देखने लगा। आवश्यकता ही आविष्कार की जननी होती है, इसलिए अपनी कल्पना को साकार करने के लिए मनुष्य ने वायुयान और तेज जेट विमानों का आविष्कार किया।
और तो और नदियों और समुद्र की यात्रा करने के लिए नौकाएँ बनी और फिर इतने बड़े बड़े जहाज़ बने जो अपने आप में पूरे नगर को समेटे होते हैं। माँ ने बात आगे बढ़ाई। शोभित हक्का बक्का होकर कभी माँ को तो कभी पिता को देख रहा था, जो उसे यातायात की रोचक कहानियाँ सुना रहे थे। उसे गाँव की उस कच्ची सड़क की कष्टप्रद यात्रा भी सुखद प्रतीत हो रही थी। पता ही नहीं चला कि कब घर आ गया। उसने देखा कि दादा दादी, चाचा चाची सब उसका स्वागत करने के लिए घर के बाहर ही खड़े थे। शोभित टांगे से उतरा और दौड़कर अपने दादा दादी से लिपट कर कहने लगा, दादाजी दादाजी, आज माँ और पिताजी ने रास्ते में यातायात की कहानी सुनाई। अब आप भी मुझे रोज ऐसी ही नई कहानियाँ सुनाने के लिए तैयार हो जाइए। दादा दादी ने उन्हें स्नेहपूर्वक गले से लगा लिया और सब खिलखिलाकर हंस पड़े।